हेलो फ्रेंड्स, हम आज बना रहे हैं तीखी लाल मिर्च से बना बघार। ये मेरी दादी की रेसिपी है जो कि तीखा खाना खाने की बड़ी शौकीन है। तो वो क्या करती हैं, इसे एक बार बना कर रख लेती हैं और महीने भर तक जो भी खाने में उन्हें कम मिर्च लगती है इसमें ऊपर से डालकर खाती हैं। I am sure आपके घर में भी कोई ना कोई ऐसा स्पाइस लवर ज़रूर होगा। तो चलिए हम इसे शुरू करते हैं बनाना, और इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, आपको ज़रूर अच्छा लगेगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। ये स्पाइसी Condiment बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे 15 से 20 लाल मिर्च। इसकी पीछे की डंडी है वो तोड़ देंगे और मिक्सर में इसे दरदरा पीस लेंगे। अगर हम इसे फ्रेश मिक्सर में पीस कर तुरंत बघार बनाएंगे तो अच्छा बनेगा। अगर आपके पास ये खड़ी लाल मिर्च नहीं है तो आप बाज़ार में जो चिली फ्लेक्स मिलते हैं वो भी यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ मैंने 3 चम्मच धनिया पाउडर लिया है, 1/4 चम्मच सौंफ, 1/4 चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच जीरा, 1/4 चम्मच नमक। और इस तीखेपन को बैलेंस करने के लिए मैंने लिए हैं 2 चम्मच सिकी हुई मूंगफली दाने का दरदरा पाउडर। अब हम एक कढ़ाई में डालेंगे 1.5 बड़े चम्मच तेल और ये तेल अच्छा गर्म हो जाने के बाद इसमें डाल देंगे सौंफ, जीरा और 5-6 कड़ी पत्ते के पीसेस करके डाल दिए मैंने इसमें। और अब गैस बंद कर देंगे। उसके बाद हम डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, दरदरे मूंगफली का पाउडर, हल्दी पाउडर, नमक और फिर मिक्स कर देंगे। ये सारी प्रोसेस हमें बहुत जल्दी जल्दी करना है क्योंकि तेल गर्म है। अगर हम इसे फटाफट नहीं डालेंगे तो चीज़ें जलने लगेंगी। और अगर आपको लग रहा है कि मिर्ची ज़्यादा तीखी नहीं है तो हम ऊपर से यहाँ मैंने थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर भी ऐड कर दिया है, थोड़ा सा आमचूर पाउडर और 2 चुटकी शक्कर। इसका बड़ा ही अच्छा टेस्ट आएगा। और अब हम सारे सामान को मिक्स कर देंगे और लीजिए हमारा टेस्टी स्पाइसी तीखेदार हॉट बघार तैयार है। आप इसे एयर टाइट डब्बे में पैक करके 1 महीने तक आराम से रख सकते हैं और जो भी खाने में आपको कम मिर्च लगे इसको ऊपर से डालकर खा सकते हैं। आप भी अपने खाने में हॉटनेस लाने के लिए ये बनाकर रख लीजिएगा और बताइएगा ज़रूर कैसी लगी आपको ये रेसिपी। हमारे चैनल को सपोर्ट करने के लिए like share and subscribe. Bye bye.